दोस्तों, अगर आपको इस तरह का plastic body वाला pedestal fan, table fan, wall fan में capacitor बदलने की ज़रूरत पड़ जाए तो इस तरह के फैन जो plastic body वाला है इसे कैसे खोला जाता है, मैं सिर्फ यही बताने जा रहा हूं इस video में, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले करना यह है कि यहाँ पर देखिए एक स्क्रू होता है, इस स्क्रू को आपको थोड़ा सा ढीला कर लेना होगा, पूरा नहीं खोलना है, सिर्फ थोड़ा सा ढीला कर लेना है। तो मैं इस स्क्रू को ढीला करके आपको दिखाता हूँ। आपको ख्याल रखना है कि इस स्क्रू को पूरा नहीं खोलना है, सिर्फ ढीला करना है, क्योंकि पूरा खोलने का ज़रूरत पड़ेगा ही नहीं तो आप खोलेंगे क्यों, ठीक है। जब मैं इसे ढीला कर लूँगा तो ये जो रिंग इस पंखे में लगा हुआ है ये आराम से निकल जाएगा। देखिए मैंने इसे ढीला कर लिया है। अब देखिए इसे मैं इस प्रकार से इस रिंग को निकाल लेता हूँ तो ये निकल जाता है और इसके ऊपर वाला जाली भी आराम से देखिए ये निकल गया, ठीक है। अब देखिए इसे खोलने में सबसे ज़्यादा लोग इसी जगह परेशान हो जाते हैं, यानी कि इसी जगह पर लोग फंस जाते हैं। होता क्या है कि इसमें जो ये आप बीच में नोब देख रहे हैं, ये वाला नोब, इसे इस तरह से घुमाते हैं, ठीक है। जब आप इस तरह से जोर लगा के घुमाएंगे इस नोब को तो क्या होगा, ये वाला जो आप नोब है, ये नोब ये टूट जाएगा। इसे इस तरह से नहीं घुमाना है, इसे आप इस तरह से घुमाएंगे तो ये टूट जाएगा। इसे उल्टा तरफ से घुमाना है, इस तरह से घुमाना है, ठीक है। इस नोब को जब भी घुमाना है उल्टा घुमाना है, देखिए इस तरह से घुमाना है, ठीक है। तो ये वाला नोब आराम से खुल जाता है। तो मेरा video बनाने का मकसद यही था कि लोग यहीं पे फंसते हैं, इसलिए मैंने ये video बनाया खासकर। अब देखिए ये नोब आराम से खुल गया। अब इस Blade को इस तरह से बाहर खींच लेना है, तो इसे मैं बाहर की तरफ खींच लेता हूं। देखिए इस तरह से ये आराम से निकल गया। अब देखिए यहाँ पर एक स्क्रू लगा हुआ है, तो यहाँ स्क्रू नहीं रहता, यहाँ पर एक पिन रहता है। किसी ने इस पंखे को रिपेयर किया होगा, हो सकता है उसका पिन खो गया होगा, तो उसने इस तरह से स्क्रू लगा दिए हैं, ठीक है। अब क्या करना है, देखिए ये वाला खोलना है। तो इसे खोलने के लिए आपको क्या करना है, इसे इस तरह से खोलना है, ठीक है। इसे उल्टा नहीं खोलना है, इसे सीधा ही खोलना होगा इस तरह से, ठीक है। इसे सीधा खोला जाता है, उल्टा नहीं खोला जाता है। इस बात को भी आप ख्याल रखिएगा, क्योंकि आपने पहले वाला जो नोब खोला वो उल्टा खोल दिया, हो सकता है दिमाग में आप उसी तरह बैठाए हुए हैं और इसे आप खोल दें उसी तरह से तो गलत हो जाएगा। तो इसे मैं खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ इस तरह से। देखिए मैंने इसे खोल लिए हैं और इसका पीछे वाला जाली भी खुल गया है।
अब आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको करना ये है कि इसमें देखिए चार स्क्रू लगे हुए हैं, एक दो तीन चार, ये चारों स्क्रू खोलना है। तो इन चारों स्क्रू को खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने चारों स्क्रू खोल लिए हैं। अब आपको क्या करना है, इसमें देखिए चार लॉक लगे हुए हैं, एक दो तीन चार। इन चारों लॉक को खोलना होगा। इन चारों लॉक को खोलने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए मैंने चारों लॉक खोल दिए तो ये इस प्रकार से खुल गया है। अब पीछे वाले कवर को आप इस प्रकार से आराम से निकाल लें और आप Capacitor चेंज कर सकते हैं, या इस जगह पर किसी प्रकार का कनेक्शन का कोई प्रॉब्लम हो तो उसे आप कर सकते हैं, या फिर जो इस जगह पर आपको करना हो वो कर सकते हैं। तो इसमें जो ये Capacitor लगा हुआ है, यानी कि ये जो कंडेंसर लगा हुआ है, ये इस तरह का कंडेंसर इसमें नहीं लगा हुआ रहता है, इसमें दूसरे तरह का कंडेंसर लगा हुआ रहता है। तो किसी ने इसे रिपेयरिंग किया होगा तो उसने इस तरह का कंडेंसर लगा दिए हैं। तो सबका अपना अपना काम करने का तरीका होता है, ठीक है। तो इस तरह का जो pedestal fan, wall fan, table fan को किस तरह से खोला जाता है, यही मैंने आपको इस video में बताया हूँ। तो video पसंद आया तो मेरे video को लाइक करें, मेरे video को शेयर करें।